इस दुनिया का चाहे कोई भी रिश्ता हो, टोटली भरोसे और विश्वास पर टिका होता है। और जिस दिन ये भरोसा विश्वास टूटता है, न जाने कई लोगों की ज़िंदगी भी हमेशा के लिए बर्बाद कर देता है। आज की कहानी में भी सेम कुछ ऐसी होता है। रिश्तों के साथ एक ऐसा खेल खेला जाता है जिसकी वजह से एक व्यक्ति हमेशा के लिए इस दुनिया को छोड़ के चला जाता है। लेकिन असलियत जब लोगों को मालूम चलता है तो इसे सुनने के बाद किसी को भी अपने कानों पे यकीन ही नहीं होता है। नमस्कार, आदाब, मैं हसमुद्दीन और आप देख रहे हैं Safar Crime Tak. आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने वाला हूं, दरअसल ये घटना है उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश का एक जिला पड़ता है एटा और इसी एटा का एक थाना पड़ता है नया गांव। नया गांव थाने के अंतर्गत एक गांव आता है असदपुर और इसी असदपुर गांव का रहने वाला रामविलास। रामविलास की पत्नी का नाम गायत्री। रामविलास के टोटल तीन बेटे हैं, जिसमें बड़ा बेटा मुखराम, दूसरा बेटा अनिल और तीसरा बेटा भूप। रामविलास अपने दो बेटों की शादी कर चुका है, जिसमें मुखराम की पत्नी का नाम रजनी, अनिल की पत्नी का नाम पुष्पा। अनिल जिसकी उम्र है लगभग 28 साल, पुष्पा जिसकी उम्र है 26 साल। रामविलास के तीनों बेटे दिल्ली के एक प्राइवेट कंपनी में नौकरी करते हैं और तीनों एक साथ ही रहते हैं। मुखराम अपनी पत्नी को अपने साथ ही रखता है, अनिल की पत्नी गांव में रहती है। लेकिन अनिल की शादी का मात्र अभी पाँच साल ही गुजरा था कि अनिल दिल्ली की नौकरी छोड़ देता है और हमेशा के लिए गांव में आ जाता है और फिर अपने पिता के साथ ही खेती किसानी का काम करने लगता है। बात कर रहा हूँ मैं 21 जून 2014 के रात्रि के वक्त। रामविलास का पूरा परिवार एक साथ खाना खाता है। खाना खाने के बाद सो जाता है। अगली सुबह गायत्री अपनी बहू से कहती है कि अनिल को जगाए। पुष्पा कहती है कि मैं किचन में हूँ, आप खुद ही जा करके उन्हें जगा दीजिए। गायत्री जब अपने बेटे को जगाने के लिए उसके कमरे में जाती है तो अनिल अपने कमरे में नहीं होता है। गायत्री अपनी बहू से कहती है कि शायद अनिल बाहर चला गया है। इस पे पुष्पा कहती है कि बाहर का तो दरवाज़ा अभी खुला ही नहीं है, हो सकता है कि वो छत पे गए होंगे, आप छत पे जा कर के देखिए। गायत्री जब अनिल को देखने के लिए छत पे जाती है, छत का जब नज़ारा देखती है, गायत्री चीख चीख करके रोने लगती है। दरअसल छत पे ही अनिल का डेड बॉडी पड़ा हुआ था। जैसे इस बात की जानकारी पुष्पा को मालूम चलता है, पुष्पा भी जब अपने नज़रों के सामने अपने पति को मृत अवस्था में देखती है, दहाड़े मार करके रोने लगती है। चीख पुकार सुन करके आस पड़ोस के लोग भी इकट्ठा हो जाते हैं। तभी इस बात की जानकारी नज़दीकी थाने में दी जाती है।
पुलिस जब अपने टीम के साथ घटनास्थल पर पहुंचती है, अनिल की डेड बॉडी को बड़ी बारीकी तरीके से मुआयना करती है। अनिल की डेड बॉडी पे कोई भी चोट या घाव का निशान नहीं था, लेकिन उसके गले पे एक निशान साफ दिखाई दे रहा था, जिसे देख करके लग रहा था कि शायद अनिल की गला घोंट करके हत्या की गई है। पुलिस घटनास्थल की बारीकी तरीके से मुआयना करती है, लेकिन वहां पे पुलिस के हाथ में कोई सबूत नहीं मिलता है। पुलिस जब इस हत्या के बारे में अनिल के पूरे परिवार से जब पूछताछ करती है, सब के सब एक ही जवाब देते हैं कि साहब हमें नहीं मालूम कि अनिल की हत्या किसने की है। आखिरकार पुलिस सबसे पहले अनिल की डेड बॉडी को अपने कब्जे में लेती है और फिर उसे पोस्टमार्टम के लिए भेज देती है और फिर धारा 302 के तहत अज्ञात अपराधियों के विरोध में मुकदमा दर्ज करती है और इस केस की छानबीन करना शुरू करती है। लेकिन जैसे ही अनिल के पोस्टमार्टम रिपोर्ट आता है, उस रिपोर्ट से एक बड़ा ही चौंकाने वाला खुलासा होता है। दरअसल पोस्टमार्टम रिपोर्ट से तो ये खुलासा हो जाता है कि अनिल की दम घुटने की वजह से मौत हुई है, लेकिन अनिल के शरीर में जहर का भी अंश मिलता है। जैसे इस तरह का पोस्टमार्टम रिपोर्ट पुलिस को मिलता है, पुलिस को लगता है कि शायद अनिल की हत्या उसके घर के परिवार वालों ने ही किया है। इसीलिए पुलिस अब अनिल के पूरे परिवार से एक एक करके पूछताछ करती है, लेकिन सब के सब एक ही जवाब देते हैं कि साहब हमने अनिल की हत्या नहीं किया है। लेकिन पुलिस को भी कहीं ना कहीं अनिल के पूरे परिवार पे गहरा शक चला जाता है। इसीलिए शक के आधार पर पुलिस अनिल के पूरे परिवार के मोबाइल नंबर का सीडीआर निकालती है। लेकिन पुलिस जब अनिल की पत्नी पुष्पा के मोबाइल नंबर का सीडीआर चेक करती है तो मालूम चलता है कि उसमें एक ऐसा नंबर है जिस पे पुष्पा पिछले कई महीनों से लगातार बातचीत करते आ रही थी। पुलिस जब उस नंबर का डिटेल्स निकालती है तो मालूम चलता है कि वो नंबर किसी राम खिलावन के नाम पर रजिस्टर्ड है। राम खिलावन जिसकी उम्र है लगभग 22 साल। ये राम खिलावन कोई और नहीं बल्कि अनिल के ही चाचा वेदराम का बेटा है। पुलिस के सामने जैसे ही इस तरह का डिटेल्स मिलता है, पुलिस इसी डिटेल्स के आधार पर पुष्पा को अपने कस्टडी में लेकर थाने पहुंच जाती है और फिर ये सारी डिटेल्स पुष्पा के सामने रखकर पुष्पा से उसके पति की हत्या के बारे में पूछताछ करने लगती है। पुलिस जैसे ही अपना शक्ति दिखाना शुरू करती है, आखिरकार मजबूर होकर पुष्पा अपनी सच्चाई कबूल कर लेती है। पुष्पा जो फर्रुखाबाद जिले के रहीसेपुर गांव का रहने वाला सुरेश की बेटी है। घटना से ठीक पाँच साल पहले अनिल और पुष्पा की शादी होती है। अनिल जब पुष्पा से शादी कर अपने घर लेकर आता है, अपनी पत्नी के साथ बड़ी ही खुशहाल तरीके से जीवन व्यतीत करने लगता है। उस वक्त अनिल दिल्ली में ही रहकर एक प्राइवेट कंपनी में नौकरी करता है। शादी का जैसे ही कुछ दिन का वक्त गुजरता है, अनिल भी अपनी पत्नी को लेकर दिल्ली चला जाता है।
लेकिन पुष्पा जब दिल्ली में जाती है, पुष्पा को दिल्ली में मन नहीं लगता है। पुष्पा अपने पति से कहती है, मुझे गांव पहुंचा दो, लेकिन अनिल पुष्पा को गांव पहुंचाने के लिए तैयार ही नहीं होता है। इसी बीच पुष्पा प्रेग्नेंट हो जाती है। पुष्पा जब प्रेग्नेंट हो जाती है, आखिरकार अनिल के माता पिता अनिल के पास फ़ोन करते हैं और कहते हैं कि पुष्पा को गांव भेज दो क्योंकि उसका डिलीवरी होने वाला है। अगर उसका डिलीवरी वहां पे होता है तो तुम्हें काफ़ी परेशानी होगी। आखिरकार अनिल अपने माता पिता की बात मान लेता है और पुष्पा को गांव भेज देता है। जब समय आता है, पुष्पा एक बेटे को जन्म देती है। घर में जब पोता आता है, पूरे घर में खुशियों का माहौल छा जाता है। इधर अनिल दिल्ली में रहकर अपनी नौकरी तो करता ही है, साथ ही साथ एक प्लॉट खरीदने के लिए दिन रात मेहनत करने लगता है। लेकिन पुष्पा जब गांव पे अकेले रहने लगती है, उसे अपने पति की याद सताने लगती है। इसीलिए पुष्पा बार बार अनिल के नंबर पे फ़ोन करती है और उसे गांव बुलाने की बात कहती है। अनिल हर दो तीन महीने पे दो चार दिन की छुट्टी लेकर आता तो है, लेकिन दो ही चार दिन के बाद वापस चला जाता है। जब बार बार यही प्रक्रिया होना शुरू होता है तो पुष्पा को अपने पति के ऊपर ही शक चला जाता है। पुष्पा को लगता है कि शायद अनिल का दिल्ली में किसी लड़की के साथ में चक्कर चल रहा है, इसीलिए दो चार दिन की छुट्टी लेकर आता है और वापस चला जाता है। इसी शक के आधार पर पुष्पा भी ये सोच लेती है कि अगर उसके पति का कहीं अफेयर चल रहा है तो वो भी पीछे नहीं रहेगी। पुष्पा के ही पड़ोस में रहने वाला उसके चाचा का लड़का राम खिलावन, जब पुष्पा के घर में कोई नहीं होता है, राम खिलावन ही अक्सर पुष्पा के घर के हर छोटे मोटे काम को करता है। राम खिलावन जब पुष्पा के घर पे जाता है तो पुष्पा की कहीं ना कहीं राम खिलावन के ऊपर ही नीयत डोल जाती है। राम खिलावन जब भी पुष्पा के घर पे जाता है, अब पुष्पा राम खिलावन के तरफ बड़ी ही अजीब नज़रों से देखती है। हालांकि राम खिलावन भी इतना कोई छोटा बच्चा नहीं था कि पुष्पा के इशारों को समझ नहीं सकता था। राम खिलावन जब पुष्पा के इशारों को देखता है, राम खिलावन भी अपने आप को नहीं रोक पाता है और आखिरकार ना चाहते हुए भी राम खिलावन और पुष्पा के बीच में अवैध संबंध बनना शुरू हो जाता है। राम खिलावन अक्सर पुष्पा के घर पे तभी जाता है जब उसके घर पे पुष्पा के सास ससुर नहीं होते हैं और पुष्पा के घर में ही राम खिलावन और पुष्पा के साथ संबंध बनना शुरू हो जाता है। हालांकि ये बातें पुष्पा के सास ससुर को नहीं मालूम चलता है, लेकिन पड़ोसियों को शक हो जाता है। तभी पड़ोस की रहने वाली एक महिला गायत्री से कहती है कि राम खिलावन अक्सर तुम्हारे घर पे तभी आता है जब तुम लोग घर पे नहीं होते हो। पड़ोसी महिला जैसी इस तरह की बातें गायत्री से कहती है, गायत्री को भी अपनी बहू के ऊपर शक हो जाता है। इसीलिए गायत्री भी अपनी बहू के ऊपर नज़र रखना शुरू कर देती है और आखिरकार एक दिन पुष्पा और राम खिलावन को छत पे शाम के वक्त रंगे हाथ पकड़ लेती है। गायत्री जैसी इस तरह की नज़ारा देखती है, इस बात से गायत्री काफ़ी गुस्से में नहीं आती है, बल्कि यह सारी सच्चाई पुष्पा के पति अनिल को बता देती है। अनिल को जैसे ही मालूम चलता है कि उसकी पत्नी का उसी के चाचा के लड़के के साथ में अवैध संबंध चल रहा है, अनिल एक फैसला लेता है, दिल्ली से नौकरी छोड़ देता है और हमेशा के लिए गांव पे आकर रहने लगता है।
घर पे आके जब रहने लगता है, अपनी पत्नी के ऊपर निगरानी भी रखना शुरू कर देता है, जिस वजह से अब पुष्पा राम खिलावन से नहीं मिल पाती है। मिलना तो दूर, बड़ी मुश्किल से राम खिलावन से बात भी कर पाती है। जैसे ही कुछ महीने का समय गुजरता है, पुष्पा राम खिलावन की आदी हो जाती है, राम खिलावन के बगैर रह ही नहीं पाती है। इसलिए अब एक दिन पुष्पा राम खिलावन के नंबर पर फ़ोन करती है और कहती है कि मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकती हूँ, मुझे यहाँ से कहीं दूर लेकर के चलो। हालांकि राम खिलावन भी पुष्पा की बातों में आ जाता है, लेकिन राम खिलावन पुष्पा से कहता है कि अगर मैं तुम्हें भगा करके ले जाऊंगा तो अनिल भैया मुझे जेल भेज देंगे और मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता हूँ। राम खिलावन पुष्पा से कहता है कि मेरे पास एक उपाय है, क्यों ना अनिल भैया को इस दुनिया से हटा दिया जाए। राम खिलावन जैसे इस तरह की बातें कहता है, पुष्पा भी राम खिलावन के प्यार में इस कदर से अंधी हो चुकी थी कि पुष्पा भी राम खिलावन की ये बात मान जाती है। और फिर पुष्पा और राम खिलावन मिल करके अनिल को इस दुनिया से हटाने के लिए एक षड्यंत्र बना देते हैं। इसी षड्यंत्र के तहत राम खिलावन मार्केट में जाता है, जहर खरीद कर लाकर पुष्पा को दे देता है। 21 जून 2014 को रात्रि के वक्त अनिल का पूरा परिवार जब खाना खाता है, पुष्पा अपने पति के खाने में जहर मिला देती है। खाना वाना खा करके अनिल का पूरा परिवार गहरी नींद में सो जाता है। अनिल भी गहरी नींद में सो जाता है, लेकिन पुष्पा को अपनी आंखों में नींद ही नहीं आती है। वो अक्सर अपने पति को देखती है कि कब उसकी मौत होगी, लेकिन शायद वो जहर अनिल को असर नहीं करता है। जैसे ही आधी रात गुजरती है, पुष्पा को अब डर सताने लगता है कि शायद अनिल की मौत नहीं होगी। आधी रात को ही पुष्पा राम खिलावन के नंबर पर फ़ोन करती है और उसे अपने घर में बुला लेती है। राम खिलावन जब पुष्पा के घर पे जाता है, उस वक्त अनिल काफ़ी गहरी नींद में सो रहा था। उसी वक्त ही पुष्पा और राम खिलावन मिल करके दोनों अनिल की गला दबा करके हत्या कर देते हैं और फिर अनिल की डेड बॉडी को उठा कर ले जाके छत पर डाल देते हैं। उसके बाद से राम खिलावन अपने घर चला जाता है और पुष्पा आराम से आकर के अपने कमरे में सो जाती है। वाकई में पुष्पा जब ये पूरी कहानी पुलिस वालों को बताती है तो पुलिस पुष्पा के ही तहरीर के आधार पर राम खिलावन के घर पे जाती है तो मालूम चलता है कि राम खिलावन अपना घर छोड़ करके फरार हो चुका है। पुलिस उस वक्त पुष्पा को अपने कस्टडी में लेकर उस पर गंभीर धारा में मुकदमा दर्ज करके जेल भेज देती है। लेकिन जैसे ही कुछ दिन का वक्त गुजरता है, राम खिलावन भी कोर्ट में सरेंडर कर देता है। फिर राम खिलावन को भी जेल भेज दिया जाता है। दोस्तों, इस पूरी घटना के बारे में आप क्या सोचते हैं? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।